तुम्हें कितनी बार बताना है? मेरे तयर होने से पहले मेरा नास्ता तयर हो जाना चाहिए। शादी के 25 सल बाद भी मुझे क्यू बार बार एक ही बाद बतानी पढ़ती है लता? तुम्हें क्या है? तुम तो अराम से घर पर रहोगी, मुझे काम पर जाना पड़ता है तुम हो की हमेशा बेवोकुफो जैसी हरकत करती हो अगर तुम्हें ये जानबुच कर करती हो तो याद रखना, मुझसे बुरा कोई नहीं होगा आज भी प्रसंद का पारा चड़ा हुआ था इन कटू शब्द में अपना गुस्सा उतारते हुए गीला, टौलिया, कुर्सी पर फेकते हुए प्रशंद गुस्से से लता की तरह देखने लगा लता की लिए प्रसंद का ये बेवजा का गुस्सा कोई नई बात नहीं थी, वो महिने में तीन चार बार ऐसी लता पर बरस परता था पहले पहले लता उसका बिरोत किया करती थी, लेकिन जब कोई सालों तक प्रसंद में कोई बदलाब नहीं दिखा तो लता ने खुद को ही बदल दिया अब प्रशंद की कुछ भी कहने से लता को कोई फरक नहीं पड़ता था, प्रशंद की हार बात वो चूप चाप सिर नीचे जुकाए सुन लेती थी शादी के पहले पास साल तक लता ने पूरी क्योशिश की थी कि प्रसंद को बदला जाए, लेकिन फालतू का गुस्सा करना और बात में लता को भलबुरा कहना ये मानों जैसे उसकी आदत बन गई थी कोई भी बात वीबात होता तो प्रसंद सीधा लता को बोल देता अगर मैं तुम्हें अच्छी नहीं लगता तो क्यों नहीं चली जाती अपने माई की, क्यू रहती हो मेरे साथ इतना सब कुछ होने के बावाजूत लता प्रसंत के साथ रहती थी, क्योंकि उसे अपनी बेटी की फिक्र थी, और वो जाती थी, तो कहा, अपने बुड़े हो चुके माबाप को इस उमर में परिशान करना वो नहीं चाहती थी, समाज और लोग क्या कहेंगे, ये भी तो उसे देखना था, वो इतनी पड़ी लिखी थी तो नहीं, कि खुद जाकर कोई नौकरी कर सके, और अपना और अपनी बेटी का पालन पोसन कर सके, लता को अब अपनी फिकर नहीं थी, उसको फिकर थी तो बस अपनी शादी लायक हो रही बेटी की, लता नहीं चाहती थी कि पती पत्नी की जगड़ी की वज़ा से कभ्या डिस्टाव हो। कभ्या की पढ़ाई पूरी हो चुकी थी। उसके लिए आप शादी के रिष्टे आने लगे थे। कई रिष्टों को तो कभ्या ठुकरा चुकी थी। दो-तिन महिने बाद एक अच्छा रिष्टा आया। रिष्टे है, बड़ा घर है, बहुत अच्छी नौकरी है। ऐसे रिष्टे बार-बार नहीं आते बेटा, इस बार मना मत करना। अभी अपने पिता से जादा बात नहीं करती थी, शायद ड़ती थी या शायद नफरत करती थी। लेकिन आज वो अपनी पूरी हिम्मत इकठी कर बोली मुझे आभी शादी नहीं करना है पापा, मैं नौकरी करना चाहती हूँ, खुद अपने पैर पर खड़ी होना चाहती हूँ। हाँ, तो ऊसमें क्या बड़ी बात है? मैंने लड़के से बात की है, वो तुम्हें किसी बात के लिए नहीं रोकेगा। तुम शादी के बात भ क्यूं डिपेंट रहेगा पापा तब्या ने पूछा मैं कह रहा हूना मैं किसी भी चीज की कमी नहीं होगी वहाँ ऐसे रिष्टे बारबार नहीं आते इसे ठुकराओ मत बहुत खुश रहोगी तुम वहाँ प्रसांद बोला पापा क्या मैं उतनी ही खुश रहोंगी जितन और वो लड़का आपके जैसा निकला तो मैं क्या करूंगे मुझे आपके जैसे जिवन चाती नहीं चाहिए जो बीना बात के मुझ पर हमेशा चिल्लाए मुझे कुछ भी अपनी पसंद का लेना हो तो दस बर सोचना पड़ी कहीं वो नराज ना हो जाए मेरी तवियत कैसी भी हो उसे परवा ना हो रोटी थोड़ी सी मोटी बन जाए तो घर सर पर उठा ले उसकी चेक बुक ना मिले तो भी मेरा ही दोश निकाले और हार चोटी मोटी बात पर मुझे माई के जाने के लिए कहें कभ्या ने अपना दिल खाली करते हुए पापा से सब कह दिया प्रस कभ्या इतनी ही बोल कर चुप नहीं हुई आज पहली बार वो अपने पापा के सामने इतना कुछ बोल रही थी पापा आपने मा के साथ हमेशा गलत बैवर किया आप अपने ऑफिस का गुस्सा बीना सोचे समझे मा पर उतर देते हैं कभी इस बात की परवावी नहीं करते क कि उन्हें कैसा लगता होगा आपके बाते सुन सुन मा ने अपना स्वाभिमन खो दिया प्रशान तस पहली बार आपने किये बरताबों को महसूस कर पा रहा था वो इतना ही बोल पाया जो तुम्हारा मन है वो करो मैं तो इतना बुरा हुँ ना कभ्या ने प्रशंत का हाथ पकड़ा और बोली पापा मुझे स्रिप एक सवाल का जवाब दे दो क्या आप चाहेंगे कि मेरा पती आपके जैसा हो अगर आपका जवाब हाँ है तो कर दीजिए मेरा रिष्टा आज ही और ना है तो मुझे आत्मों निर्भर बनने दीजिए प्रशंत कुछ भी नहीं ब पाया और वहाँ से चुपचा बहार चला गया आज उसे लटा के सामने जाने में शर्म आ रही थी चलते चलते उसकी आखों से आसो बहे रहे थे प्रशंत ने आज से अपने आपको बदलने का निश्चाय किया अगले दिन से लटा ने अपने पती में काफी बदलाब देख वो सोचने लगी कि जो हिम्मत काफिया ने दिखाई है वो हिम्मत अगर मैं पहले ही दिखा देते तो शायद आज परिस्तिती कुछ और होती आप काफिया पढ़लिक कर अच्छी नौकरी करने लगी थी और तिन सल बाद उसके लिए एक अच्छा रिष्टा आया और उसकी विदाई पर प्रशंद बोला बेटा तु हमेशा खुश रहेगी क्योंकि तेरा पती तेरा बाब जैसा नहीं है प्रशंद के ये बात सुनकर लता और कप्य की आखों से आसु बहने लगे दोस्तों हमारे समझ में और्तों को भाले ही देवी का दर्जा दिया जाते हैं लेक इसकुल से आने में देर हो जाए तो पिटाई मिलती हैं मुबायल पर बाते करते हुए दिख जाए या खिरकी से जखते हुए दिख जाए तो शक किया जाता है और एक दिन किसी छोटे मोटे जखड़े में ससुराल वालों से उन्हें सुनना पड़ता है कि इस घर को आई के चले जाओ अब आप ही बताओ दोस्त ऐसी इस्त्रियों का सच्चा घर कौन सा आखिर वो किस घर को अपना कहें